Hello everyone, welcome to Unique Edu Center आज हम आप लोग के लिए exercise 1.1 यानि की real number का full solution ले के आया हूँ यानि एक एक question के हम solution करवाएंगे और वहाँ उसको बेहतर में में समझेंगे कि इसका कैसे solution करेंगे तो देखे, सबसे पहला आपका board पर question लिखा हुआ है, timing बचने के लिए हम question लिख दिया है कि use Euclide division algorithm to find the HCF of 135 and 225, second में आपका है 196 and 38220 और third में आपका है 867 and 225 तो इसमें हम क्या करेंगे कि हमको क्या करना है, HCF निकालना है Euclide division algorithm से तो Euclide division algorithm में खेड़िया आपको तीन step जो की बताया जा चुका है, कि अगर क्या हमाल ये की doing जी जाना है, तो first step में क्या करेंगे 2 to 5 है, वो greater than 135 से, ठीक है, इसलिए क्या करेंगे, इसलिए let A equal to 225 and B equal to 135, ठीक है, अब step 1 था कि apply Euclide division algorithm on A and B, third step में क्या था, कि step 1 में ये था कि apply करना है Euclide division algorithm तो हम कहेंगे कि apply, ठीक है, when we apply, ऐसे कर सकते हैं कि when we apply, ठीक है, when we apply, ठीक है, when we apply, ठीक है, Euclide division algorithm, इसको EDA लिखते है, Euclide division algorithm on 225, 225 and 135, 135, then we get, then we get, क्या हमको मिलेगा, देखो, Euclide division algorithm apply करने का मतलब कि greater वाले को smaller से divide करना, already हम आपको बता चुके है, यह जोड़ी points है, या quality वीडियो में बताय जा चुके है, हम link देदेंगे, आप जाके वहाँ देख सकते हैं, तो जब हम divide करेंगे, तो कितना हो जाएगा, 1 से जाएगा, 1, 3, 5, 0 आया, यहां आपका च remainder, such that, कुछ इस तरह से हमको यह question to remainder मेरा, कि 2, 2, 5, equal to 1, 3, 5, into 1, plus 9, अब ध्यान दीजे step 2, यह step 1 था, कि हम क्या करेंगे, Euclide division algorithm apply करेंगे, step 2 हमको यह कह रहा था, कि 1 remainder not equals to 0, जैसे लिखेंगे, since, ठीक है, remainder, यहां लिखेंगे, since, remainder, कितना, 90 not equals to 0, is still here, step 2 में चलेंगे, step 2 को क्या होगा, step 2 कोण लिखवाय, को के तो ूआप किया करेंगे, marry 9 यह diviser है, इसकोuar dividend मान लेंगे, उसको diviser मान लेंगे, यह 2 remainder है इन दोनों में आप देखें इसमें और इसमें greater one है 135 जो greater होगा उसको dividend मानेंगे take 135 as dividend as dividend and 9-0 as remainder और 9-0 को हम क्या मानेंगे remainder मानेंगे तो and apply और इसके बाद लिखेंगे and apply and apply Euclid divism algorithm तो जब हम apply करेंगे तो हमको क्या मिलेगा 135 equal to 90 into 1 plus 45 हमको क्या मिला 45 फिर से कहेंगे कि since remainder ठीक है क्या है remainder 45 not equals to 0 फिर से remainder जो है वो 0 नहीं है तो step 3 यही कहता है कि अगर remainder 0 ना आए तो इस step को तब तक करते रहना है तब तक करते रहना है जब तक क्या करता है कि जब तक remainder 0 ना आ जाए तो इसको हम continue रखेंगे जब तक remainder 0 ना आ जाता है तो फ़र इसको क्या किते लिखिए ठीक है I hope कि आपनों लिख लिए होंगे ठीक है और इसको क्या कर लिखें या आप नहीं लिखें तो आप pause करके लिख लिखें या फिर इस ग्रेंस ओट लिखें ठीक है हम क्या करेंगे step 3 लिखेंगे अब देखो यहां से देखो step 3 में क्या करेंगे हम आपको जैसे कि पहले ही बताएं पहले ही क्या बताए थे कि जो इन दोनों में greater उसको डिविदेंट मारेंगे तो 90 ग्रेटर है तो क्या करेंगे टेक 90 एज डिविदेंट टेक 90 एज डिविदेंट एज 45 एज डिविदेंट करेंगे अधा हमको मिलेगा हमको मिलेगा 90 equal to 45 into 2 plus 0 अब देखे remainder 0 आगया यहां remainder क्या आगया 0 तो now remainder equal to 0 remainder कितना आगया remainder equal to 0 इसलिए HCF, HCF equal to क्या होता है आपको बताया गया है कि last divisor जो होता है देखें तो diviser किसको माने थे 45 को 45 को क्या माने थे diviser और यहां की हो गया 45 इंसलिए तो first question का कितना इंसल आएगा 45 जब हम इसको divide किये तो step wise step आगय परते गए तो हमको last में क्या मिला 45 diviser मिला तो यहां का हो गया इसी तरह से बाखी question को भी find करें ठीक है तो इसको फिर से screen swap ले लीजे तो अब इसको क्या करेंगा जो इसका second question था second question को हम क्या करेंगा solve करेंगा इसको हम क्या करते है लेज करेंगा अब यहां second question दिखेंगे क्या करेंगे second question ठीक है second question क्या है आपका second है आपका one nine six and one nine six and three eight two two zero second क्या है one nine six and three eight two two zero इसका हमको क्या करना Euclid division algorithm के methods हमको HCF निकाना है तो कैसे define करेंगे अब तो आपको पता है तो बहुत आप करेंगे सबसे पहला काम क्या है कि सबसे फर्स्ट हमारा काम क्या है कि इन दोनों में जो greater है इन दोनों में जो greater है उसको क्या कर लेंगे इसलिए क्या करेंगे इसमें सबसे पहले लिखेंगे कि सिंस three eight two two zero जो है वो greater than one nine six इसलिए क्या करेंगे इसमें सबसे पहला काम इसका क्या है टेक ठीक है या लेट ठीक है लेट ए इकवल टू three eight two two zero एड बी इकवल टू one nine six एड अपलाई अपलाई यूगलीड डिविजन अलगोरिफ्म जब हम यूगलीड डिविजन अलगोरिफ्म अपलाई करने के लिए बोल रहे हैं इसका मतलब हम यह कह रहे हैं कि जो number greater है उसक तो इसमोर से डिवाइड कर दीजिए तो डिवाइड किजिएगा तो देखिए यहां क्या है आपका three eight two two zero को डिवाइड करना कितना से one nine six से डिवाइड करेंगे तो कितना अब तो जीएगा तो यह one nine five में कर देगा याने three eight two two zero है यहां one nine six है तो जब यो nine five से direct हम बता दे रहे हैं कि किजिएगा तो हमें इसक ही इक बार में इक बार में कच जा रहा है तो यहां क्या लिखेंगे तो जब is a थी में जोन में, तो यहाँ क्या हो जाएगा ? 382, 00 0 एकवालं क्या हो जाएगा ? 196 x 125 Plus 0 यहाँ एखी एस्टेप में तो यहाँ यहाँ ए एक ही स्टेप में क्या हो जिआए? 0 आगया तो अगर यहीं स्टेप में 0 मिल जातो हमगो कोई सोख नहीं है कि हम 2-3 step आगे जाएंगे अगर हमको मालो कि हम कहीं जाए और पहले ही आदमी सोचीद हमको बेट हो जाता हूं क्या कहीं और जाने के जोरुख ही नहीं है ठीक है तो यह आपका हो गया तो यहां लिखेंगे since remainder equal to zero यहां क्या लिखेंगे since remainder equal to zero इसलिए HCF क्या हो इसलिए तो यह आपका second question का answer है अब आए आप है third question पर इसको पाउस करके इसको क्या कर लीचे लिख लीजे पाउस करके इसको लीख लीजे फिर हमादें आपको third question कि third question क्या करें चीक है यह आपका second था अब आप है चले तो third question लिखें इसमें का जो third question है वो कितना है यह आपका 867 और 225 इसमें का third question कितना है 867 and 225 यह आपका क्या है third question है अब इसको हम क्या करेंगे solve करेंगे तो यहां देखे solution आएगे यहां कच्चा हो गया solution हो गया हम as of जैसे कि पहले first question में वही काम किये second में भी वही काम किये फिर वही कहेंगे कि सबसे पहले क्या देखेंगे कि since 867 जो है वो greater than 225 से देखेंगे कि दोनों में greater को है जो greater होगा जो greater होगा उसको A मानेंगे ठीक है तो क्या कहेंगे यह आपका क्या है step 1 है तो हम आपको बोले कि कि 867 को A मानें और 225 को और B मानें और उस पर उसक्राइब दिविजन लेमा अपलाई किजिए तो यह अपलाई करने का मतलब हम कर रहे है कि greater वाले number को smaller से divide किजिए यानि कि 867 को हमको divide करना है 225 से तो डिवाइब करेंगे तो हमको क्या आएगा यह बार 225 को 2 से करेंगे तो किता आजीद जाएगा चार सो पर चास तीन से करेंगे तो किता आ जाएगा आजीद आजीद आखाच्छे और यहाँ आजीद आजीद आगा तू यहाँ होगह आपका 9 और यहाँ होगह ओन 9 2., Kal weiter तो यहां को मिलता कितना कुछन तर्म थिरी मिला यह सबस्तैनी यहां कितना कितना है 255 ठिकार 255, यह सबस्तैनी कितना है 867 एंद 255 यहां क्या करएंगे यहां भी 255 कर लेते हैं कितना से करेंगें? यह हम कितना हो गया, तो Вам किकना हो गया? अगर कितना हो गया? अगर हम 255 को हम त्री से करते हैं, तो 3 से जिवाइज़ करते है, कितना यह गया 5 तो 6 ii संसक्रारा इस दखने से श्की हे तो मिला तो जब हम के इतना इतना अप्लाईए उपलीट इवजान लामा तो हमको क्या मिला तो हमको मिला कि 867 इक्वल 2 255 इंटु 3 प्लस 102 जब हम उपलाई किये यानि कि जब 867 को 255 से हम क्या क्या कि डिवाइड के तो हमको क्या मिला 3 मिला % और 1-0, 2 मिला remainder, remainder 0 नहीं आ है, since कहेंगे कि since remainder, क्या कहेंगे, remainder 2, sorry remainder 1-0-2, 1-0-2 not equals to 0, remainder जो है 1-0-2 और 0 नहीं है, तो इसलिए क्या कहेंगे, इसलिए step 2 चलेंगे, और step 2 में क्या लिखेंगे, step 2 में लिखेंगे कि take, कितना, 3 दोनों में जो greater होगा उसको dividend, तो 255 as dividend, 255 as dividend and 1-0-2 as remainder, और 1-0-2 को क्या मानेंगे, remainder मानेंगे, ठीक है, and apply, और यहां क्या करेंगे, and apply Euclid dividend algorithm, यहां क्या कि 255 को dividend माने, 1-0-2 को remainder माने, और Euclid dividend algorithm अप्लाइगे, तो जब apply करेंगे, तो 255 equal to 1-0-2 into 2, तो कितना हो जागा, 2-0-4 और plus यहां क्या जाएगा, 51, फिर से कहेंगे किस निस, remainder, फिर से क्या हैगा, remainder, 51 not equals to 0, फिर से जो remainder है, वो 51 0 नहीं है, तो यहां क्या क्या करेंगे, step फंद लिखेंगे, यह काम तब तक करते रहना है, हमको step बाहते रहना है, जब तक कि हमको 0 ना आ दे जाए, अब फिर से इन दोनों में greater कौन है, 1-0 तो जो greater है, उसको divisions मालेंगे, हम क्या कहेंगे, कि take 1-0-2 as dividend, 1-0-2 as dividend, and 51, 51 as divisor, और 51 को divisor बारेंगे, and apply, and apply Euclid division algorithm, और हम क्या करेंगे, Euclid division algorithm apply करेंगे, तो इतना पहले लिख लिखेंगे, फिर अब इनार बारे step को erase करेंगे, जब हम Euclid division algorithm apply के, हमको क्या मिला, हमको मिला, 1-0-2 equal to 51 into 2 plus 0, now remainder, now remainder equal to 0, अब remainder क्या है, 0 है, इसलिए, NCF equal to last divisor, last divisor equal to 51, ठीक है, वो क्या होगे, last divisor और last divisor क्या था, 51 था, यहां भी देख लिजे, 51 as divisor, last divisor 51 था, इसलिए answer क्या होगे, आपका 51 है, तो यह आपका first question क्या था, total three questions थे, ठीक है, अब इसमें का next question आते है, कि next question क्या करता है, इसको pause क क्या कर लिजे, लिख लिजे, फिर next question देखते है, ठीक है, तो अब आपका second question देखते है, second question क्या करता है, second question आपको कहा रहा है, कि so that, any positive odd integer, question है, is so that, so that, any positive, any positive odd integer, any positive odd integer, so that any positive odd integer, is of the form, is of the form, of the form, 6Q plus 1, 6Q plus 1, 6Q plus 3, और 6Q plus 5, हाँ को proof करना है, कि कोई भी positive odd integer, जो है, वो 6Q plus 1, 6Q plus 3, और 6Q plus 5 के form में होता है, where Q is, Q is some integer, ठीक है, जहां Q कोई integer है, या any integer का सकते हैं, जहां Q is any integer, okay, अब इसको solve करेंगे, इसको solution करेंगे, तो देखे, आपको जब यह हर बार बोल रहे हैं, कि जो भी चीज हम यह अहां बोल रहे हैं, यह सभी बाते आपको अल्लेटी बताया जा चुका है, और अगर आप नहीं देखे हैं, तो आप जाकर वीडियो देख लीचा, हम लिंक देखेंगे, दिस्क्रिप्समें ही लिंक देखेंगे, और आप वीडियो के अद में भी लि दिवाइड करेंगे 5 से, अगर हमसे कहेगा 7Q प्लस 1, 7Q प्लस 2, तो हम दिवाइड करेंगे 7 से, अगर हमसे कहेगा 9Q तो हम दिवाइड करेंगे 9 से, यानि जितना कहेगा उतना हमको क्या करना दिवाइड करना है, तो यहां हमसे कह रहा है 6Q प्लस 1, 6Q प्लस 3, 6Q प्लस 5, तो यहां हम किस से डिवाइब करेंगे? Q, 7, 6 से, ठीक है? तो यहां देखे, हम यहां क्या करेंगे? यहां पहले मान लेंगे, कि Let, Let, A is any positive integer A is any positive integer मान लिए कि A क्या है? Positive integer, ठीक है? When A is divided by When A is divided by 6 When A is divided by 6, ठीक है? हम Q, 6 से डिवाइब के हैं, अभी आपको बताएगे, अगर 2Q कहता है, तो हम यहां कितना से डिवाइब करते हैं, 2 से डिवाइब करते हैं, अगर यही चीज 3Q कहता है, तो हम यहां 3 से डिवाइब करते हैं, अगर यही चीज 4Q कहता है, तो हम यहां 4 से डिवाइब करते हैं, तब 6 से divide किये, then we get, then we get q as percent, q as percent and r as remainder, r as remainder. और जब हम इसको divide गे था, हमको q मिला, quotient के तरह q मिला, और remainder को हमको r मिला, such that, यहां से इस तरह से मिला है, such that, कि a equal to 6q plus r, और यह जो r का value ना 0 से देके कहां तब होगा, आपको already यह भी बता जा चुक है, कि अगर 6 से divide कर रहे है, 6 से divide कर रहे है, तो उससे एक कम, 4 से divide करते हैं, तो उससे एक कम, यानि 6 से divide कर तो 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 नहीं हुगा, यह 6 नहीं हुगा, तो यह already यह सारी बात यह आपको बताई जा चुकी है, अब देखिए, यहां R का कितना, R का जितना value होगा ना, उतना case बनेगा, तो R का यहां देखिए, एक एक case करके हम देखेंगे, यह equation first मान लीजें, और इसको याद रखेगा, अब हम इसको erase करते हैं, और फिर से क्या करेंगे, एक एक case करके हम पढ़ेंगे, ठीक है, अब द अब देखिए, अब यहां था, यहां क्या था कि case 1, क्या करेंगे, case 1, इसको यहां क्या कर देते हैं, यह solution में है, case 1, case 1 में when R equal to 0, जब R equal to क्या होगा 0, तो A equal to क्या था, 6Q plus R था, तो A equal to यहां से क्या होगा, 6Q plus 0, यानि कि 6Q, ठीक है, तो clearly it is even, यहां लिखेंगे कि clearly it is even क्यों even है, 6Q, 6 का है, 6 को हम लिख सकते है, 2 into 3Q, अगर किसी का 2 factor हो जाएगा, तो वह even होता है, 6Q को हम 2 into 3 को लिख सकते है, यानि 2 जो है A का factor है, और 2 A का factor होगा, तो A जो है 2 से divisible होगा, और 2 से divisible होने माले हर एक numbers को हम क्या बोलते है, even बोलते हैं, और यह भी बात आपक जाएल जचुका है, तो यह इसलिए क्या हो जाएगा, A equal to 6Q क्या होगा, even होगा, case 2 चलेंगे, अब इसके बाद case 2, case 2 में क्या लिखेंगे, कि when r equal to 1, case 2 में क्या है, जब r equal to क्या हो, 1 हो, तो A equal to क्या हो जाएगा, A equal to क्या हो जाएगा, 6Q plus 1, और we know that since even plus 1, even plus 1 equal to odd, ठीक है even plus 1 क्या होता है, odd होता है, इसलिए 6Q plus 1 is odd integer, ठीक है, अब जलेंगे case 3, क्या करेंगे, case 3, when r equal to, when r equal to, देखे, r का किता value था, r का value था, 0 था, 1 था, 2 था, 3 था, 4 था, 5 था, 0 हो गया, 1 हो गया, अब r का value, 1 के बाद, देखे, 2, अब r का value, when r equal to 2, जब r equal to 2 लेंगे, तो A equal to 6Q plus 2, 2 common ले लिए, 3Q plus 1, ठीक है, फिर से देखे, इसमें क्या है, 2 आपका बाहर आ गया, यानि 2 factor है, इसलिए clearly it is even, फिर से लिखेंगे, clearly it is even, ये क्या है, even, अब चलेंगे case 4, क्या करेंगे, case 4 किया, case 4 में क्या करेंगे, when r equal to, when r equal to, देखे, 0 हो गया, 1 हो गया, 2 हो गया, अब 3, when r equal to 3, तो a equal to क्या हो जाएगा, 6Q plus 3, 6Q क्या है, even है, since even plus odd, since even plus odd, equal to क्या होता है, odd होता है, अगर even में odd जोडेंगे, तो उनको क्या मिलेगा, odd मिलेगा, इसलिए it is even, इसलिए it is odd integer, ये क्या हो जाएगा, odd integer हो जाएगा, clear है, 4 case हो गया, odd 2 case है, तो आप पहले pause करक के लिख़ी चे, फिर ये 2 case करवाते है, चीक है, तो इसको हम erase करते हैं, और इधर 2 case को लिखते है, case 4 हो गया, यहां लिखेंगे case 5, यहां क्या लिखेंगे, case 5, case 5 में क्या लिखेंगे, 0 हो गया, 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, आप r equal to, when r equal to, कितना, 4, जब r equal to 4 लेंगे, तो a equal to 6 cube plus 4, यहां से 2 common ले लिए, तो 3 cube plus 2, फिर से 2 क्या है, फिर से 2 factor हो गया है, फिर से लिखेंगे कि clearly, clearly it is event, यह क्या है, event है, अब चलेंगे case 5, अब क्या चलेंगे case 5, when r equal to, कितना, देखें, 0 हो गया, 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, 4 हो गया, अब आप 5, when r equal to 5, तो a equal to 6 cube plus 5, किरवाई बाद, since event plus odd, क्या होता है, odd होता है, event plus odd, odd होता है, 6 cube even है, पहले यह step में प्रूव गाता है, 6 cube क्या है, तो इसलिए, it is odd number, इसलिए, it is odd integer, odd integer, इसलिए यह क्या है, odd integer, clear है, अब हुँ इधने वाले step को मिटा रहा है, इसको engage करते हैं, ठेक्या, ठेक्या है, तो अब हम final लिखेंगे, final में क्या लिखेंगे, finally लिखेंगे, कि from above, above all cases, ठेक्या है, सभी case, case 1, case 2, case 3, case 4, किया, from above all cases, we see that, we see that, we see that, all positive, even all positive, odd integer, odd integer, are in the form of, in the form of, ध्यान से देखेगा, कि क्या था, जहां-जहां भी, odd integer, वो कौन-कौन सा था, वो था, 6Q plus 1 था, 6Q plus 3 था, और 6Q plus 5, yes, proved, ठेक्या है, यह क्या हो गया, proved हो गया, clear, तो यह आपका क्या है, second question है, अब हम करेंगे, third question, आईए, तब हम third question देखने वाले हैं, और third question देखने के परल हम कुछ पॉइंट सुन लेंगे, जैसे देखिए, इसमें हमको समझना क्या है, फर्स्ट आप का question का रहा है, जैसे अगर हम आपको ऐसे बना रहते हैं, यह आपका ऐसे, ठीक है, तो जो horizontal line है, ठीक है, row किसको बोलते है, horizontal line को क्या बोलते है, वो बोलते है, horizontal line जो होता, उसको क्या बोलते है, वो बोलते है, और vertical line को क्या बोलते है, column बोलते है, यानि कि देखो, यह column हुआ, यह एक first column हो गया, यह आपका second column हो गया, यह आपका 3rd column हो गया, यह आपका 4th column हो गया, ठीक है, column कहने का मतलब कि यह ऐसे क्या होना चाहिए, इस तरह से vertically होना चाहिए, ठीक है, अब देख्या बात है, question बना, अब question बनाने से पहले हम क्या करेंगे, कि कोई छोटा सा point लेकर समझेंगे, जैसे माल हो कि कोई दो point ले लेते हैं, जैसे एक ले ले लिए कितना, 12 ले लिए और एक 4 ले ले लेते, ठीक है, माल लेते हैं कि, माल लेते हैं कि जो army contingent था, 12 था, जिसको 4 यह 4 किया थे, 4 थे, army band के पिछें को क्या करना था, तो यह किस तरह से मार्च करेंगे, देखो, क्या-क्या condition बन सकता है, हो सकता है कि जो army band वाले हो, वो इस तरह से, ठीक है, और उनके पिछे कुछ इस तरह से क्या करें, उनके पिछे यह आपका army contingent, army contingent वाले खुँम है, ठीक है, हो सकता है, यहां क्या हो, कुछ इस तरह से 2 के two wole果 रहे, और उनके पिछे, फिर उस तरह से क्या हो, army contingent वाले हो, ऐसे भी हो सकता है, फिर याँदका ऐससा हो सकता है कि 4 के 4 ए 1 दूसरे के पिछे हो, और 10 के पिछे फिर army contingent भू अर इनके पिछे army contingent हो, तो maximum number किसमें बना देखें maximum number of column इसमें कितना column बना है इसमें एक column, दो column, तीन column, č一個 column, 4 column इसमें कितना column बना? 4th Economics इसमें एक साथ और कितना बना? 2 속 और इसमें सिल्फ एक column, ठिक है то maximum किसमें अ 24 тоら Esigo खुद गोगे तो फूर थ है। ठिक हैं किना Column है? निए टिक है, जिए टाश ब्लॉय में कहलेगा निए तो फूर देक है। यानि कि अधर मेंको गवाद से पहला मैजिए तो हम क्या करेते हैं है। जब हम इन दोनों का HCF निकालेंगे न तो उसी तरह बाला नमबर के निकालेंगे कुछ नहीं करना हम क्या करेंगे HCF निकालेंगे तो यह क्या करेंगे सिधे लिख देंगे क्या कि number of column क्या लिखेंगे number of number of column equal to क्या हो जाएगा HCF of कितना 616 और 32 दोनों का HCF कितना होगा जो आएगा वो लिख दो कितना आएगा 616 में आपका हो जाएगा कितना से अगर आप यूपलिक से चलो तो हो सकता है कितना आएगा यह 8 यह हो गया 29 फिर यहां आया इतना आउ ठीक है ठीक है तो इसे नहीं निहीं निका थे को फेक्टराईजेशन के मेतर से तो फेक्टराईशन के मेतर से यहाँ का वोगे ठीक है अब यहां से क्या होता है PCF चो होता है क्या होता है common factor विध लोवेस्ट पार्वर ठीक है तो common factor कितना है common two है lowest part three है मतलब याव का होगी eight याव का third question है इसको पालशोर के एंट लिए फिर fourth question में 1, 2, 3m or 3m plus 1, 4 some integer m, 2, 2, आपसे ऐसने कुर्स evalu है, अपसे अपसे, कि बसेजिस्य मेब ऴकिंडिन कि दैजर अदिच्वे है 3m or 3m plus 1, 4 some integer n इसको देहो solution कैसे करेंगे इसका solution करने कि हम क्या करेंगे यहां क्या करेंगे आप से square बनाओ तो सबसे पहले माल लेंगे कि late is then is integer late a be any positive integer माल लेंगे कि a कोई positive क्या है integer ठीक है जब हम एक को टिवाइब करेंगा आपको अर्डेटी बताचुकी है, कि जब थी question जीसे देखो-3M है, तो किससे divide करेंगे 3 से, 4M होता, तो किससे divide करते है, 4 से करते है, जो इस M के साथ attach होता, उसी के साथ क्या करते है, divide करते है, यहां M के साथ 3 attach है, तो 3 से, अगर 6M plus 1, तो 1 से नहीं, 6M के साथ क्या attach है, 6 है, m के साथ क्या अच्छा 6 तो 6 से डिवाइड करेंगे तो नहीं या देखे 3m और 3m प्लस 1 तो यहां डिवाइड किस से करेंगे 3 से करेंगे तो when a is divided by 3 when a is divided by 3 जब हम यह को 3 से डिवाइड करेंगे ठीक है we get हम क्या हमें का मिलेगा a equal to हमें मिलेगा a equal to 3 q प्लस a equal to 3 q प्लस a और r का बेलो 0 1 और 2 जब है अब देखे यहां से लेकिन आपसे a नहीं पूछ रहा है आपसे पूछ रहा है a square ठीक है तो a square कितना हो जाएगा 3 q प्लस r का whole square और यह आपका हो जाएगा 3 q का whole square प्लस r का whole square प्लस 3 ठीक है प्लस 2 into 3 q into r यह a plus b के whole square पर टूट रहा है ठीक है a square प्लस b square प्लस 2 यह आपका हो जाएगा कितना एगा 9 q square plus r square प्लस 6 q r इसको माल लेंगे equation first यह आपका जाएगा equation first अब equation first यहाद रखेगा अब हम केस वाज़ चलेंगे इसको सबको erase करते हैं सबको erase कर रहे हैं पहले यहाँ मूपर में equation लिख रहते है equation क्या था हम लोग का a square equal to 9 q square plus r square plus 6 q r यह क्या हम लोग का equation है ठीक है तो इसमें देखते हैं अब हम क्या करेंगे ते कि अभी r का value था वह क्या था 0 था 1 था 2 था case 1 case 1 में जब r equal to 0 when r equal to 0 a equal to कितना होगा जब r 0 होगा तो a कितना होगा a square 9 q square plus r square यानि 0 square plus 6 q into r यानि कि a square equal to 9 q square plus 0 plus 0 यानि a square equal to 9 q square अब question है क्या हमको 9 q square चाहिए आप जाके बजार से क्या लेका आना तो हम क्या खड़ाने करेंगे तो यहां question को याद रखना है कि question में हमको answer क्या आना है कभी-कभी जो answer question ले जाता पड़ता है देखो यहां 3 m चाहिए अब जिसा माल हो suppose अब आप मार्केट करें अब इसान का पड़ता है, तो आप गए ड़के हूए तो यहां ole खाय़ देख हbonे तो यहां देखे 3 m क्या चाहिए तो यहां 3 कैसे आगा यहां से क्या करेंगे, आप 3 को बाहर कर लें तो 9 में से 3 को बाहर कर लेंगे 4,3 3 के क्या 9 में लिखना इसलिए When a square equal to 3m, where a equal to 3qa square, यह पहला है किस है, ठीक है, फिर चलेंगे circuit case, उसके पाद क्या चलेंगे, case 2, case 2 में क्या कहें इगे, when r equal to 1, case 2 में जब r equal to 1, तो R equal to 1 होगा, तो A square equal to क्या हो जाएगा, 9 Q square plus 1 का square plus 6 Q into 1, यानि आपका आगया A square equal to 9 Q square plus 6 Q plus 1, आया, अब देखो ध्यान से, हमें लाना क्या है, 3 M plus 1, अगर हम इसको 3 M कर दें, सिर्फ इतना भ्यान से देखो और इसको हम चेंज कर दें 3 M में, तो 3 M plus 1 नहीं हो जाएगा, 3 M और यह वाला plus 1, तो हमें इसको सिर्फ 3 M कर देना, plus 1 तो लेकी है, plus 1 को इसको 3 M कर देना, सबसको फेक देते हैं यह जो पार्ट है यह फाल्टू है तो यहां क्या करतेंगे 3m plus 1 तो यह m equal to m equal to क्या हो जाएगा 3tv square plus 2k चीक है यह आपको होगे case 1 case 2 अब case 3 देख लेते हैं इसको erase करते हैं और case 3 देख लेते हैं चीक है तो यहां सब case 3 में क्या है case 3 में क्या है case 3 में when r equal to 2 जब r equal to 2 होगा तब क्या करेंगे a square कितना होगा a square equal to तो यह बजाएगा आपका 9 q square plus 2 square कितना होगा 2 square plus 6 के when to 2 यानि यह हो गया 9 q square plus 4 plus 12 q इसको सजा के लिखे तो 9 q square plus 12 q plus 4 अब बताओ हमसे यह बताओ कि कहीं आपको m plus 4 दिया था क्या m plus 4 कहीं था नहीं था जब m plus 4 नहीं था तो यह हम to plus 4 आ गया तो हम इसको change करेंगे हम आपको क्या बोले जो जरूरत होगा वही करेंगे घर में जरूरत होगा पंखा को तो कोई भी मसेनरी काम करके एक पंखा ही लगाए यह ना कि घर मी समद रहे हैं हम मसेनरी करके बॉल लगा दगे नहीं हमको पंगा चाहिए तो हम कोई में मस्नी रिकुआर करने जितने भी चुटा पर्टा समान होगा उसको पुडा यूज करके कोशिश करें कि फैन ही बना दे तो कि हमको गर्मी लगा तर फैन का जिरो रहत है तो यह नहीं कि पुडा समान रखना रखा उसको छीक करकर के हमको चाहिए क्या प्लस ओन तो यहां क्या करेंगे क्या कईअग नाइन qa square प्लस ुपkick लू reality और बान शर थालाद में अभ ज्यांस से धुब अब क्या करेंगे यहां से लेंगे यहां तक कि परको जिज करेंete चैंज कर देना है qa sqa क्या के दिए ठीज अ फिर फिए तो यहां होगी आपका plus 1, यहां क्या होगी आपका plus 1, जो एक्स्टा पाट बचा उसको क्या माल लीजे, एम माल लीजे, तो यह बजाएगा 3m plus 1, फिर से रिखेंगे वियर, m equal to 3q square plus 4q plus 1, तो जैसे आप देखें, अभी आप तीनों case में देखें, 1st case में क्या आया था, 3m आया था, 1st case में 3m आया था, 2nd case में 3m plus 1, 3rd case में 3m plus 1, यानि कि जितने भी square positive integer होते हैं, वो 3m या फिर 3m plus 1 तो फॉर्म में होते हैं, तो यहां लिख सकते हैं कि from above all cases we can say that, ठीक है, क्या खाएंगे, from above all cases we can say that, we can say that, all, square of all positive integer, square of all positive integer are in the form of, are in the form of 3m और 3m plus 1, यानि कि जो भी positive integer होते हैं, वो 3m या 3m plus 1 के, ठीक है, तो यह आपका क्या है, 4th question, इसके बाद हम last question कर लाते हैं, चले तो नितनी last question क्या है, last question लग लग, second last के तरह नहीं है, उसमें क्या थे square और उसमें क्या है, q है, इसमें क्या है, use Euclide division level to show that q of any positive integer, q का मतलब होता है, aq, ठीक है, यह पूछ रहा है, तो सबसे पहले जो काम करते हैं, वो क्या लिखेंगे, कि let a be any positive integer, let a be any positive integer, देखें, हर बाद हम आपसे करते हैं, कि n के साथ जो attachment, उसी से क्या कर दीजेगा, divide कर दीजेगा, यह 9 से भी divide कीजेगा, तो यह स्मर आएगा, लेकिन वो long कर दाएगा, क्योंकि 9 से divide करने का मतलब r का 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, इतना बेल, और r का इतना बेल उबा तो इतना case, तो हमको इतना solve करना करेंगा, लेकिन एक तरीका और हमारे पास है, कि अगर हम इसको 3 से भी divide करें, तो मेरा से same case आएगा, तो यह हम क्या करेंगे, हम 9 से ना divide करके, हम 3 से divide करेंगे, यह exception है, जिसे याद रखेगा, ठीक है, तो let a be any position, when a is divided by 3, when a is divided by 3, ठीक है, जब हम a को 3 से divide करेंगे, we get, ठीक है, we get a equal to, कितना? a equal to हमें क्या मिलेगा, 3q plus r, और r का जो value का 0, 1, 2, लेकिन हमसे a नहीं पुछ रहा है, हमसे a नहीं पुछ रहा, हमसे पुछ रहा q, यानि aq, तो aq के लिए क्या होगा, aq करेंगे तो यहाँ 3q plus r का whole q, और यह क्यों फॉर्मुला यह इस फॉर्मुला पे है, देखे, a plus b ka whole q, और यह है aq plus bq plus 3a square b, ठीक है, 3a square, 3, और a का आज़ेगा कितना है, 3q का square, into b, और plus, यहां हो जाएगा plus 3a into b square, ठीक है, तो यह आपका आज़ेगा, 27qq plus rq plus 9, कितना 27q square r plus 33 का 9q r square, यह होगा आपका impression first, यह आपका क्या है, यह है aq कर रखे, ठीक है, हमको इसी में क्या क्या है rq value पूट करना, क्यों इसी में पूट करेगे, क्योंकि इस पर आपसे qb का बूचरा, आपसे simple नहीं कुछ रहें, की positive integer कि इस फॉर्म में होते है, Q Q का मतलब AQ अगर कहता कि simple कहता कि positive integer कि इस form में होते हैं तो positive integer कहता तो यहां करते A square हो positive integer कहता तो A square करते लेकिन आपसे AQ कर रहा है यहां AQ निकाल लेंगे और इसमें R value क्या करेंगे पूट करके देखेंगे कि कितना आ रहा है तो चले फिर से erase करते हैं और देखते हैं सब case करके ठीक है तो यहां आपका क्या है पहले हम लेकि लेते हैं AQ का value कितना है AQ इक विक वर्टल आपका कितना है 27QQ plus RQ plus ठीक है 27Q square R plus 9Q R square 9Q R square यह हमारा क्या है AQ का value है अब हम क्या करेंगे R का value पूट करके चेक करें सबसे पहले क्या करेंगे Case 1 Case 1 Case 1 में क्या होजाएगा When R equal to 0 When R equal to 0 जब R का value 0 लेंगे तो AQ कितना होगा AQ देखेंगे कितना होजाएगा 27Q plus 27Q square into 0 plus यह होजाएगा 9Q into 0 square देखें इसमें भी 0 इसमें भी 0 इसमें भी 0 तो यह भी कितना होजाएगा 27Q square plus 0 plus 0 plus 0 यानि 27Q Q Q लेकिन हम से प्पिर वही काम जो last question में किये थे कि हमको चैसे क्या चाहेंगे हमें चाहेंगे 9M हमें क्या चैसे है 9M हमको बढ़ात से ची नहीं लाना है कुछाएपती रही खड़ देगे ठीक है हमको 9 चाहिए लेकिन यहां तो 27 है हमें चाहिए 9 लेकिन यहां है 27 तो हम इसको चेंज करेंगे 9 तो इसको 9 into 3 और उसके बाद Q Q लिख सकते है और यह जो भी फालतू का बच गया इसको हम क्या कर लेंगे अमाल लेंगे तो यह आपको हो जाएगा कितना यह आपको लिख देंगे कितना 9M AQ is equal to 9M WHERE WHERE AQ is equal to 3 Q Q बात समझना है जो हम को चाहिए हम हमें सब कोस्चन याद रखेंगे याद रखना है कि आपको कोस्चन याद रखना है जो कोस्चन में कहेंगा वही लाना है तो फिर सब सेकेंड चलते हैं Second case Second case में देखने कि Second case क्या है Case 2 अब क्या है Case 2 When R equal to 1 जब R equal to 1 लेते हैं तो AQ कितना होगा AQ AQ आपका हो जाएगा 27QQ plus 1 plus 27QA square plus 9Q होगा जहां जहां रखेंगे 1 value यही आएगा इसको अगर change करके लिखे तो ऐसे लिख सकते हैं 27QQ plus 27QA square plus 9Q plus 1 देखो हमें जो Second चाहिए था हम एक question यहां लिख लेते हैं हमें क्या चाहिए 9M चाहिए 9M plus 1 चाहिए और 9M plus 1 चाहिए अब हमें क्या चाहिए 9M plus 1 ठीक है अब हमें क्या चाहिए 9M plus 1 देखें थाहां से यहां plus 1ा अब को दिख रहा है बस किसको यानिक अगर यहाँ से लेके यहां तक 9M कर देए तो मेरा काम हो जायेगा कैसे 9M कर आएक कुछ नहीं करना है बस यहां से क्या किजिए, 9 को बाहर लिए लिए, 3QQ प्लस यह कितना हो जाएगा, 3QA स्क्वार प्लस Q, ठीक है, प्लस 1, अब जो भी एक्स्ट्रा बच लिए, उसको M हमाल लिए, यहां क्या हो जाएगा, 9M प्लस 1, इसलिए, AQ is equal to 9M प्लस 1, यहां लिखेंगे, where, sorry, where, M equal to K, कितनी हो जाएगा, 3QQ, plus 3Q, plus Q, plus Q, ठीक है, यानि कि हमें यहडी कर लिए, अब हमें क्या चाहिए, 9M प्लस 8, दो का हो गया, अब हमें 9M प्लस 1, चाहिए 9m प्लस 1 चाहिए 9M प्लस 1, एगा, अगर यहां ही अग़ अगर धर 3 कहाता, तो यहां से 3 कौमन लेते, जो यह question को याद रखना यह नहीं होगा तो जब question में रहेगा तो रफॉर्ट में यह लिख लिजेगा क्या आपके माइद में सेट रहे क्योंकि जो question कर रहा है वैसा ही चलना ठीक है अब देखें इसमें क्या है कि थार्ट कैस देखिए अब चलेंगे केस थार्ट देखिए केस थार्ट में क्या है केस थार्ट में क्या है वें आर इक्वाटू जब आर इक्वाटू टू तो क्या करें ठीक है तो एक्यू कितना होगा एक्यू 27 q q plus 2 का q plus 27 q square into 2 plus 9 q into 2 का square यह हो जाएगा कितना 27 q q plus 8 plus 27 तूजा कितना हो जाएगा 54 q square plus 2 तूजा 4 नाइजा 36 q यह आप आए ठीक है इसको अगर सजा के रिखें तो यह कितना हो जाएगा 27 q q plus 54 q square plus 36 q plus 8 ध्यान सब आप देखिए अब खुद देखिए यहां क्या है 9 m plus 8 अब खुद देखिए यहां से अगर ब्रेकेट कर दे तो यह plus 8 हमाना पाहत निकल यहां अब हमें पस किसी तरह इसको 9 m कर देना कैसे 9 m करेंगे अब खुद देखिए इसमें से भी 9 इसमें से भी 9 common, इसमें से भी 9 common, 9 को बार कर लिए, ठीक है, 9 को बार कर लिए, 3QQ plus 6Q square plus 4Q plus 8, अब यह हो जागा सीदे क्या, 9M plus 8, where, where, M equal to 3QQ plus 6Q square plus 4Q, तो देखिए यह आपका क्या है, तीनो केस आपका हो गया, इसमें यही एक logic है, कि यहां क्या कर लिजे, कि और पॉस्चन को लिख लिजे, और जो पॉस्चन कह रहा है, ठीक है, उसी कहीं साब से चलिए, अपना कोई extra mind नहीं डगाना है, हमको पॉस्चन 9M कह रहा है, तो यहा कि यहां से कुछनी last statement लिख देना है, यह तो आपका होगे है, यहां से बस last statement लिख सकते है, कि as we see that, यहां क्या लिख लिखेंगे, एक last लिख सकते है, कि as we see that, as we see that, as we see that, any cube of any positive integer, cube of any positive integer, are in the form of, are in the form of, 9M, 9M plus 1, और 9M plus 8, तो यह आपका क्या है, total exercise 1 का complete है, अगर भी आपको इसमें से कोई ऐसा question रहा होगा, जो आपको नहीं समझ रहा होगा, हो सकता है कि कोई माल जी की 1, 2 लेकर 5 तक question था, आपको को नहीं समझ रहा होगा, तो वार्षप नमर दिस्क्रिप्शन में दिया हु झाल झाल